अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to our my new vlog. तो जी आज मैं chicken popcorn की आपको रेसिपी बता, जो कि जायके में बहुत ही चटपटा डिलीशियस बनेगा। तो जी देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया है, हाफ़ के जी मैंने चिकन लिया है, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर दिया है और बोनलेस लिया है, बोन वाली पीस मैं नहीं लूँगी। और बाकी मैंने थ्री टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, हरी मिर्चें डाली हैं और ये हरी धनिया डाला है। आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। फिर जी मैंने क्या किया है, थ्री टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है और उसको तवे पे अच्छे से रोस्ट करने के लिए डाला है। और तवा जो मेरा है वो बहुत ही कम आंच पे रखा हुआ था, बहुत तेज़ नहीं जल रहा है, अभी बहुत ही धीमी आंच पे मैंने रखा है। इसको ज़्यादा तेज़ पे ना करें वरना जल जाएगा। तो जी ये देखिए, मेरी मैरिनेशन के लिए सारी चीज़ें जितनी भी रखी थी ये आपके सामने है, ये तीनों चीज़ें। और हम इसमें कॉर्नफ्लोर मिलाते हैं। मैंने डेढ़ चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है, जो कि बहुत ही अच्छा लगेगा, इसमें क्रिस्पी क्रिस्पी बनेगा। कॉर्नफ्लोर डालना जी बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही अच्छा लगता है। तो जी मेरा तब तक के रोस्ट हो चुका था बेसन। और फिर हमें क्या करना था, इसको उसी चिकन में डालना है, जिसे मैं अच्छे से बंद कर दे रही हूँ, थोड़ा सा ठंडा होगा फिर मैं इसको उसमें डाल देती हूँ जो मेरा रखा है। फिर मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डालती हूँ, आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और फिर जी मैंने ये फूड कलर लिया है, बहुत ज़्यादा फूड कलर मत डालिएगा। मैंने ये थोड़ा सा फूड कलर लिया है, जो कि मैं इसमें थोड़ा सा देखिए दिख रहा है, मैं इतना फूड कलर इसमें मिलाऊंगी। और फिर मैंने इसके बाद चाट मसाला लिया है, इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला डालूंगी और ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा डालना है आप लोग को। फिर इसके बाद मैंने ऑर्गेनो लिया, फिर मैं इसमें थोड़ा सा ऑर्गेनो डालूंगी, मिक्स करूंगी, बहुत ही अच्छा लगता है ऑर्गेनो। और मैंने थोड़ा सा देखिए गरम मसाला लिया, जो कि मैंने घर पे बना के रखा था गरम मसाला, वो मैंने थोड़ा सा डाला है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करने की कोशिश करते हैं, इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। जी ये देखिए मेरा मिक्स होकर के मैरिनेशन के लिए इसको रख रहे हैं, पर ये अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए मैं थोड़ा डालना बहुत ज़रूरी है।
लेमन जूस।
मैंने हाफ़ लेमन लिया है इसमें डालकर रखने के लिए, और बहुत ही ज़रूरी है इसके अंदर लेमन मिलाना। और मिला करके इसको अच्छे से मिक्स करके फिर मैं इसको फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख देती हूँ। और जी ये देखिए मैंने घर में बनाया था ब्रेड क्रम्स, जो कि ब्रेड घर में जो बच जाती है उसको धूप में सुखा करके फिर मैंने पीस लिया था और मेरा आधा घंटा कंप्लीट हो गया है। फिर मैं अब इसमें मिला रही हूँ ब्रेड क्रम्स अच्छे से।
खूब अच्छे से इसमें मिक्स करना है। मुझे फ्राई करने से पहले इसमें ब्रेड क्रम्स मिलाएँ, इसमें पहले से ना मिलाएँ क्योंकि ये क्रिस्पी क्रिस्पी बनाना है, इसलिए हम इसको इसमें अब क्या कहते हैं मिलाएंगे ब्रेड क्रम्स। इसको बहुत अच्छी तरीके से पूरे में हल्के हाथ से मिक्स करते रहिए, करते रहिए, बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करते रहिए इसमें। और जी ये देखिए मेरा ब्रेड क्रम्स इसमें पूरी तरीके से मिल मिल रहा है, बहुत ही अच्छी तरीके से बन रहा है ये। और जी आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा ये डिश, जिसने करी होगी वो ज़रूर मेरे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हाँ उन्होंने ट्राई की है। ये मैं तो खुद से बताती हूँ रेसिपी, आप लोग को भी कुछ अगर से हो इसमें बताने वाला तो आप लोग बता सकते हो। जी ये देखिए मैंने तेल रखा था वो हो गया है। अब मैं इसमें सारी चीज़ें अच्छे से उठा करके जो मेरा बन चुका है मिक्सचर वो कंप्लीट मैं इसमें ऑयल में डाल रही हूँ इसको फ्राई करने के लिए। और मैंने देखिए ऑयल इतना डाला है कि मैं इसको डीप फ्राई करूँगी, इसको बहुत कम ऑयल में नहीं कर सकते हैं, ये बेकार हो जाएगा। इसको डीप फ्राई करना है, डीप फ्राई अच्छे से करना है और बहुत ही तेज़ आंच पे नहीं करें, ना एकदम स्लो आंच पे करें, मीडियम आंच पे आप इसको डीप फ्राई करिए। जी मेरा एक साइड से ये पूरा हो गया है। अब मैंने देखिए इसको पलट दिया था, ये भी मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको निकालेंगे और निकाल करके हम इसको ऐसी प्लेट में रखेंगे जिसमें मैंने पहले से टिश्यू पेपर बिछा के रखा था। टिश्यू पेपर के ऊपर ही रखें। जो भी आप लोग कोई चीज़ अगर फ्राई करते हैं तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाजमी टिश्यू पेपर का यूज़ करें, क्योंकि ये तेल ऑयल जो भी होता है इसको एब्जॉर्ब करता है और चीज़ें मेरी अच्छी रहती हैं। बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली फूड नहीं लगता है खाने में, बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं लगता है कि हाँ हम काफ़ी ऑयली खा रहे हैं। बाकी जो मेरा आधा बचा हुआ मिक्सचर था वो भी मैंने डाल दिया है इसमें और वो भी लगभग हो गया है। ये जी देखिए मैंने ये वाली प्लेट में निकाला था और ये भी बस होने वाला है, मैं इसको भी अभी बस निकालने वाली हूँ। जी ये देखिए मेरी दोनों प्लेट में कंप्लीट रोस्टेड हो गया है। और ये देखिए जी मैंने स्वीट भी रखा था साथ में खाने के लिए और ये मेरा रेडी हो गया है। और जी ज़रूर से ज़रूर आप लोग मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि कितने लोगों ने ट्राई किया, उनको कैसा लगा टेस्ट, और बताइएगा कि हाँ किस तरीके से उनको लगा।